मुझा करें अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें आज हम बात कर रहे हैं एक भारती जनसंग के नेता की आज हम बात कर रहे हैं एक प्रखर विचारक उत्कृष संग्ठन करता की आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे नेता की जिन्होंने जीवन पर्यांत अपनी व्यक्तिकत इमानदारी वसतनिष्ठा को ही महत्तो दिया आज हम बात कर रहे हैं पंडित दिन्द्याल उपाध्याई की पंडित दिन्द्याल उपाध्याई भारती जनता पार्टी के लिए वैशारिक मार्गदर्शन और नैतिक प्रणेता के स्रोथ पंडित दिन्द्याल उपाध्याय मजहब और संप्रदाय के आधार पर भारती संस्कृती का विभाजन करने वालों को देश के विभाजन का जिम्मिदार मानते थे पंडित दिन्द्याल उपाध्याय भारती राजनीती के पुरोधा थे दिंद्याल उपाध्याई जी की मानिता थी कि हिंदु कोई धर्म या संप्रदाय नहीं बलकि भारत की राष्टी संस्कृती है अपनी पुस्तक एकात्मक मानववाद में इन्होंने सामेबाद और पूजी वाद दोनों की समालोचना की है अगर हम पंडित दिंद्याल उपाध्याई जी के सामान परिशे की बात करें तो इनका जन्म सन 1916 में उत्तरप्रदेश राजी के चंदरभान नामक एक छोटे से गाउं में हुआ इनका जन 25 सितंबर को हुआ था जिसे हम पंडित दिंद्याल उपाध्या जैनती के रूप में मनाते हैं जब ये सिर्फ दो साल के थे तब इनके पिता का निधन हो गया इनके पिता एक सहायक स्टेशन मास्टर हुआ करते थे पिता की मत के कुछ सालों बाद ही इनकी माता का भी स्वर्गवास हो गया ततपा शात इनका और इनके छोटे भाई का लालन पालन इनके नाना स्री चुन लाल और मामा द्वारा ही किया गया पंडित दिंद्याल उपाधय 18 वर्स के थे तो उस समय इनके छोटे भाई का भी निधन हो गया जिस वक्त इनके भाई का निधन हुआ उस वक्त ये नौवी कक्छा में हुआ करते थे अगर हम पंडित दिंद्याल उपाधय जी के सिक्षा की बात करें तो अपने जीवन की परेसानियों का असर कभी भी इन्होंने अपनी पढ़ाई पर नहीं पढ़ने दिया इन्होंने हर परिस्थित में अपनी पढ़ाई जारी रखी इन्होंने अपने मैट्रिक इस्तर की सिक्षा राजस्थान राजसे हासिल की और intermediate इस्तर की सिक्षा इन्होंने राजस्थान के ही पिलानी में सित भिडला कॉलेज से प्राप्त कि राजस्थान से intermediate इस्तर की सिक्षा प्राप्त करने के बाद इन्होंने उत्तर प्रदेश के कानपूर में इस्तित सनातर धर्म कॉलेज में प्रिवेस लिया और साल 1936 में इस स्कॉलेज से परफ़रम स्थान में इसनात्ष की उपादी तराब्द कर लिए इसनात्ष की पढ़ाई करने के बाद इन्होंने अग्रेजी साहित्त में इसनाकोटतर करने के लिए आगरा के सेंट जौन्स कॉलेज में दाखिला लिया लेकिन किनी कारणों के चलते इन्हें अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पढ़ी पढ़ाई में काफी तेज थे दिन्द्याल उपाध्याजी और इसी कारण मैटरी की परिक्षा में प्रिथम आने के कारण सीकर के राजा कल्यार सिंग की ओर से 10 रुपए और 250 रुपए की मासिक छात्रवित्ती और स्वन्ड पतक इन्हें प्रदान किया गया एक बार की बात है कि पंडित दिन्द्याल उपाध्याजी अपनी इस नाकोत्तर की सिक्षा ले रहे थे उसी वक्त इनकी चचेरी बेहन राम देवी जी का निथन हो गया जिसके कारणिये अग्रेजी साहित्य की परिक्षा नहीं दे पाए और इनकी पढ़ाही पूरी नहीं हो सकी पंडित दिन्द्याल उपाध्याजी ने प्रांतीज सेवा परिक्षा को पास कर सरकारी नोगरी प्राप्द की और राजनीती में आने के चलते इन्हें नोगरी छोणनी पड़ी पंडित दिन्द्याल उपाध्याजी ने अपनी जीवन में विवाह नहीं किया और इन्होंने अपना सारा जीवन पार्टी को ही समर्फित किया अब हम जानेंगे पंडित दीन द्याल उपाध्याईजी द्वारा किये गए महतवपूर्ण कारियों को पंडित दीन द्याल उपाध्याईजी RSS के एक प्रशारक रहे और इसके रूप में इण्होंने महतःपूर्ण कारी किये प्रिशाराइक से पहले इन्होंने सन topics 1949 और 1949 में संग की शिख्षा का परसिख्षन लिया और 1955 में इन्हीं लखीम पूर जिले में RSS के प्रशाराइक के रूप में न्यूकत किया गया RSS का प्रशार करनी की जिम्मेदारी इन्हें ही प्रिदान की गई साल 1959 में भारती जनसंग पार्टी की इन्होंने नीव रखी पार्टी को बनाने का पूरा कार इन्होंने स्यामा प्रसाद मुखरजी जी के साथ मिलकर किया पार्टी के गठन के बाद उपाध्याय जी को इस पार्टी का महा सचीव भी नियुक्त किया गया भारती जनसंग पार्टी आरेसस से जुड़ी जो की हिंदू राष्टवाद की विचार धारा रखती थी 1977 में ये पार्टी जनता पार्टी के नाम से प्रसिद्ध हुई कि एक पत्रकार के रूप में भूमिका की बात करें तो ये काफी प्रसिद्ध पत्रकार हुआ करते थे राश्धर्म नामक अख़बार के लिए इन्होंने कई लेख लिखे सापताहिक पंचंज्या और दैनिक सुदेश नामक दो अख़बार भी इन्होंने प्रारम लिखिए चंद्रगुप्त मौरे पर एक नाटक इन्होंने लिखा और संकराचारी के जीवन पर एक पुस्तक भी इन्होंने लिखी आईए अब हम जानते हैं पंडित सुदेशी सामाजी का अर्थिक मौडल प्रस्तुत करना जिसमें विकास के केंदर में मानव हो अगर हम पंडित दिन्द्याल उपाध्याजी की बात करें तो इन्होंने पशिमी हुझी वादी व्यक्तिवाद एवं मार्गस्तवादी समाजवाद दोनों का ही विरोध किया लेकिन आधुनिक तकनीक एवं पश्मी विक्यान का स्वागत किया। पूजी वाद एवं समाजवाद के मध्ध एक ऐसी राह के पक्षधर थे जिसमें दोनों प्रणालियों के गुण तो मौजूद हूँ लेकिन इनके अतिरेट एवं अलगाव जैसे अवगुण ना हो। उपाध्याजी के अनुसार पूजी वादी एवं समाजवादी विचार धाराएं केवल मानाओ के सरीर एवं मन की आवश्यक्ताओं पर विचार करती हैं इसलिए वे भौतिक वादी उद्देश पर आधारित हैं जबकि मानाओ के संपोन विकास के लिए इनके साथ साथ आत पंडित दिन द्यालुपा ध्याय जी द्वारा दिये गए एकात्मानववाद के वर्तमान में प्रासंगिक्ता की आज विश्व की एक बड़ी आबादी गरीवी में जीवन यापन कर रही है विश्व में विकास के कई मॉडल लाए गए लेकिन आशानुरू परिणाम किसी द द्वारा प्राप्त नहीं हुआ अगर हम बात करें तो दुनिया को एक ऐसे ही विकास मॉडल की तलास है जो एकिक्रित और संधारणी हो एकात्मानववाद एक ऐसा ही दर्शन है जो अपनी प्रकत में एकिक्रित एवं संधारणी है एकात्मानववाद का उद्देश्य व् प्रत्यक मानव को गरिमा पूर्ण जीवन सुनिशित करना है यह प्राक्यतिक संसाधनों के संधारणी उपभोग का समर्थन करता है जिससे की उन संसाधनों की पूनह पूर्ति की जा सके एकात्मानववाद का उद्देश्य प्रत्यक मानव को गरिमा पूर्ण जीवन प्र करना है इस प्रकार यह दर्शन भारत जैसे कल्यानकारी राज में सदेव प्रासंगिक रहेगा आईए अब हम बात करते हैं पंडित दीन द्याल उपाध्याजी की उपलब्धी के बारे में इन्होंने जो अपनी सेवाएं भारती जनसंग पार्टी और आरेसस को प्रदान की ह उसको अभी भी बीजेपी पार्टी के द्वारा याद रखा गया है और इस पार्टी द्वारा इनकी याद में कई तरह के कारे भी किये जाते हैं अगर हम बात करें तो बीजेपी पार्टी की ओर से कई प्रकार की योजनाओं का नाम इनके नाम पर रखा गया उदाहरण की अगर हम बात करें तो दीन द्याल उपाध्याय अंतियोधय योजना दीन द्याल उपाध्याय ग्राम जोती योजना प्रमुक इसके उदाहरण है विधान मंत्री मोदी जी द्वारा कई सारवजनिक संस्थानों का नाम भी इनके नाम पर रखा गया अगर इनके हम निधन के बारे में जाने तो सन 1968 में 59 वर्ष की आयू में इनकी हत्या कर दी गई मुगल सराई इस्टेशन पर इनका सव प्राप्त हुआ था और इसी कारण इस इस्टेशन का नाम बदल कर 2018 में दीन द्याल उपाध्याय रेलवे इस्टेशन कर दिया गया एक नाम है दीन द्याल उपाध्याय जी का जिन्नोंने हमारे देश को भारती जनता पार्टी जैसी एक मजबूत राजनीतिक पार्टी देने का कारी किया तो साथ ही हो आज के वीडियो हैं हमने जाना पंडित दीन द्याल उपाध्याजी के बारे में हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक लिए आप सौस रहें और पढ़ते रहें हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें और सेयर करें अपने दोस्तों के साथ